हवाओं के भरोसे मत उड़, चट्टाने हवाओं का भी रुख मोड़ देती हैं। अपने पंखों पर रख भरोसा, क्योंकि हवाओं के भरोसे तो पतंगे उड़ा करती हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, हम जब भी तैयारी कर रहे होते हैं तो तैयारी करने के बीच-बीच में हमें कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। एक जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है वो होती है डिसिप्लिन, यानी कि अनुशासन। बहुत ही ज़रूरी है ये पूरी तैयारी के दौरान। डिसिप्लिन के साथ तैयारी करें कैसे, उसके लिए चाहिए एक पर्पस, एक वजह, एक बहुत बड़ी वजह। और मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। इस साल में क्लासेस की वजह से थोड़ा सा लेट आना हुआ और हमारी टीम ने, हमारी पूरी MADE EASY की टीम ने बहुत मेहनत से एक बहुत ही शानदार आपके लिए रिसोर्स इकट्ठा करके एक बहुत ही शानदार कंटेंट तैयार किया है, जिसको आपको देख करके आपको एक बहुत बड़ी चीज़ मिलने वाली है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे हमने लिखा है 45,000 plus job vacancies for engineers. किस कॉन्टेक्स्ट में, किस संदर्भ में है, आइए समझेंगे इस चीज़ को। सबसे पहले हम डिफाइन करेंगे आपका पर्पस। हम चाहते हैं कि 2024, 2024 should be the best year of your life, where you are getting some success in your life, you are getting the job you always wanted. और ऐसा करने के लिए आपको पर्पस देने की हमारी ये पहल है, हमारी ये कोशिश है। MADE EASY की टीम ने एक पूरा एक फ्रेमवर्क डेवलप किया है। MADE EASY की टीम ने बहुत ज़्यादा मेहनत करके, आपको मेहनत का अगर आपको यहाँ पे दिखाएं तो हर बार जब भी ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ आती है, इसका कंपाइलेशन, जितने भी आई आई टीज़, एन आई टीज़ वगैरह होते हैं, जितने भी और जितने भी स्टेट के डिपार्टमेंट्स होते हैं अलग-अलग जहाँ से वैकेंसीज रिलीज़ होती हैं, उन सभी के ये सब आर टी आईज़ हैं सारे। All these are the RTIs filed to all of them and their replies, their official replies. और वहाँ से कंपाइल करके, उसके अलावा जो इनके ऑफिशियल, अ, जो वेबसाइट्स होती हैं, उन वेबसाइट्स में जो बातें लिखी हुई हैं, जो नोटिफिकेशंस दिए हुए हैं, वो सारी बातें कंपाइल करके अप्रॉक्सीमेटली 2 महीना सिर्फ इसको पूरी फुल्ली कंपाइल करने में लगा है, ताकि आपको मिल सके ये एक चीज़, वो है पर्पस। क्योंकि जब तक पर्पस किसी की लाइफ में डिफाइंड नहीं होगा तब तक ये वो मेहनत करने के लिए प्रेरित नहीं होगा। एक होता है मोटिवेशन, जो जनरली बाहरी होता है, हम किसी को देखते हैं मोटिवेट होते हैं। इंस्पिरेशन जो हमारे अंदर से आता है, जब हम इंस्पायर्ड रहते हैं कुछ करने के लिए, वो कब होते हैं? हम तब होते हैं जब हमारे अंदर एक विजन होता है कि हाँ, मैं अगर ऐसा करूंगा तो मुझे अंत में ये मिलने वाला है। तो देश के engineers को एक विजन दिखाने का हमारा एक ये वीडियो है, पहल है, जिसमें कि हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि हमें, अ, मतलब कैसे अपने 2024 को बेस्ट ईयर बनाना है। How can this be the best year, और कहां से आ रही है 45,000 वैकेंसी, क्या हो रहा है, from where it is coming. हमें तो सिर्फ 2 4 5 10 एग्जाम्स के बारे में पता रहता है, ये हो क्या रहा है 45,000 Vacancies Engineers के लिए, from where they are coming.
Students are not knowing this, they don't know this. कई बार ऐसा होता है कि 100 वैकेंसीज आ रखी हैं और एग्जाम देने वाले हैं 5000 लोग। 5000 लोग एग्जाम दे रहे हैं, इसमें तैयारी की है 1000 लोग और उसमें 100 वैकेंसी आ रखी हुई है, पता ही नहीं है स्टूडेंट्स को। तो this should not happen in 2024, that's our target. तो हम मेक श्योर करेंगे कि आपको जो भी वैकेंसी आए उसके बारे में पता चले और ये 45,000 नंबर कहाँ से आ रहा है ये भी देखेंगे। आइए देखिए, 45,000 प्लस परमानेंट वैकेंसीज आ रखी हैं। ये वीडियो आपको संभाल के रखनी है। ये वीडियो में जो जो कंपनीज के भी मैं नाम बताने वाला हूं, जो जो ऑर्गेनाइजेशंस के, वो शायद आपको पता भी नहीं होंगे कि ये भी कंपनीज थी जो हमारे सिविल में, मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल में रिक्रूटमेंट करती थी। We never knew they existed and they were PSUs, they were state governments and we never knew कि वो एग्जिस्ट भी कर रहे थे। उनकी नोटिफिकेशन कब आई, नोबडी न्यू दैट, कहीं भी पता ही नहीं चला। लिमिटेड जानकारी जो है ना, अगर ये रहती है तो इससे ही हम लोग का जो ग्रोथ है वो रुक जाती है। तो ये 45,000 कॉन्ट्रैक्चुअल वाली जॉब्स नहीं है या कोई एक टाइम फ्रेम तक जॉब जो रहती है वैसी वाली जॉब्स नहीं है, ये परमानेंट जॉब्स हैं जो कंसिस्टेंटली लगभग इतनी ही जॉब्स 2023 और 22 में भी इसी के आसपास में नंबर ऑफ जॉब्स आ रखे हैं engineers के लिए, परमानेंट जॉब्स स्टेट के और PSUs के और सेंट्रल गवर्नमेंट्स के। तो फ्यूचर कैसे प्रेडिक्ट होगा, 2024 में क्या होने वाला है, हम कैसे प्रेडिक्ट कर पाएंगे? वो तभी प्रेडिक्ट कर पाएंगे जब हम पास्ट को एनालिसिस करेंगे। जब आप तैयारी करते हो GATE की, इंजीनियरिंग सर्विसेज की, तो आप पीवाईक्यूज देखते हो ना, उसी को आधार बना करके आप आगे की तैयारी करते हो। कोई बिजनेस करोगे, कोई एंटरप्रेन्योरशिप करोगे तो कैसे करोगे? कुछ पास्ट को रेफरेंस लेकर के फ्यूचर देखोगे। फ्यूचर जो होगा वो मोटा-मोटा पास्ट के जैसा ही चलेगा। और अभी रीसेंट फ्यूचर की बात कर रहे हैं हम, आज से 20 साल 25 साल पुराने फ्यूचर की नहीं, बस अभी पिछले साल और उसके पिछले साल की ही बात कर रहे हैं। और आइए आपको दिखाते हैं कि क्या हो चुका है already. You might be wondering कि ये कहां से आ रही हैं इतनी वैकेंसीज। सो आइए आपको दिखाते हैं। राइट, अब देखिए यहां पे ये है PSUs की वैकेंसी और ये है स्टेट्स की वैकेंसी। कौन कौन सी वैकेंसी आई है, ये जो डॉक्यूमेंट प्रिपेयर की है हमारी टीम ने आपके लिए, इसका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। हमें नहीं पता रहता कि हम किस एज ग्रुप में लाई करते हैं, हमारे लिए क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल हैं। अगर हम 26 साल के हो गए हैं तो कौन-कौन से एग्जाम्स हम नहीं दे सकते, कौन-कौन से दे सकते हैं। हम 30 के हो गए, हम 40 के भी हो गए हैं और हम एक इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से और हम अपने करियर को स्विच करना चाहते हैं, तो क्या हमारे लिए भी एग्जाम अवेलेबल है? हाँ जी, आप लोगों के लिए भी अवेलेबल है। तो ये जो डॉक्यूमेंट है ये मैं आपसे शेयर भी करने वाला हूँ अभी, इस वीडियो में बने रहिए, ये आपको मिलेगा भी। कैसे मिलेगा वो मैं आपको बताता हूँ। तो ये जो MADE EASY के द्वारा कंपाइल्ड लिस्ट है of 80 plus organisations which are PSUs and central government recruitments, और इसमें टोटल मिलाकर के 13,624 प्लस total vacancies आई हैं, जिसमें सिर्फ GATE 2023 से ही, सिर्फ GATE 2023 से जो वैकेंसीज आई हैं 4,622 प्लस आई है।
हम लोग सोचते हैं वैकेंसी कहाँ है, वैकेंसी कहाँ है, अरे पता ही नहीं है। अभी जैसे for example Haryana pollution control board की वैकेंसी आ रखी हुई है, लोगों ने एग्जाम का फॉर्म ही नहीं भरा है और अभी उसका सिलेबस आ गया है, इंजीनियरिंग सर्विसेज के बाद विद इन वन मंथ उसका एग्जाम भी हो जाएगा। तो आप ये सोचिए कितनी सारी वैकेंसी, अभी राजस्थान पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का पेपर हुआ, सीपीसीबी का पेपर हुआ, मैकेनिकल वालों के लिए, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए भी थोड़ी थोड़ी ऐसी जॉब्स निकलती रहती है, टोटल सिविल Engineers के लिए भी बहुत सारी जॉब्स निकलती रहती हैं। तो ये सब वैकेंसीज हैं, कौन कौन से PSUs में है जरा देखिए। ये जो लिस्ट है, पूरी लिस्ट तो अभी हम नहीं पढ़ेंगे, हम आपसे शेयर करेंगे जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आपके लिए क्या क्या होने वाला है 2024 में, बिकॉज ये पैटर्न फॉलो हो रहा है, there is a pattern which is being followed. अब जरा यहाँ पे देखिए, जैसे बार्क है, अब ये बार्क तो कॉमन है, अभी सबको पता ही रहता है बार्क के बारे में। इसमें पोस्ट कौन सी आई, उसमें stream wise vacancies, total vacancies, advertisement number क्या था और डेट क्या था एडवर्टाइजमेंट का, इंपॉर्टेंट डेट्स कौन कौन सी थी, कब आया, कब एंड हुआ, परसेंटेज क्राइटेरिया था भी या फिर कहीं पे नहीं भी था, what was the percentage criteria. तो आप ये जजमेंट ले सकते हो कि मेरे लिए इनमें से क्या क्या है, फिल्टर आउट कर सकते हो आप। उसके अलावा age criteria क्या था, जनरल के लिए, ओबीसीज के लिए, एससी एसटीज के लिए क्या age criteria था, recruitment process क्या था, उसके लिए क्या रिक्वायरमेंट थी। Each and everything our team has compiled it for you, only for you, ताकि आपको एक पर्पस मिल सके और आप इसमें से जान सको कि आपके लिए इसमें से क्या क्या चीजें हैं। इतना बेसिक क्राइटेरिया देखने के बाद आप इसकी चाहें तो वेबसाइट वगैरह भी विजिट विजिट करके पास्ट का सिलेबस ये सब आप देख सकते हैं। देखिए कितनी सारे PSUs और स्टेट गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, how many are they, just look at it, 109, 109 agencies are there which have recruited, and you can see we have put it as a uh, note कि all the details are obtained from official websites, जो हमने confirm किया है, जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज में आता है, आरटीआईज में हमें पता चला है। और उसके अलावा यही नहीं, अभी और सुनिए, अभी ये है 2024 की, जो अभी 15 दिन हुए मात्र, और हर दूसरे दिन एक वैकेंसी आ रखी हुई है, जबकि अभी GATE और ESE का एग्जाम भी नहीं हुआ है। ये पिछले साल के जो GATE के पेपर दे रखे थे स्टूडेंट्स ने उनके लिए। उसके अलावा कुछ नए नए एग्जाम्स, ये स्टेट का एग्जाम है, ये स्टेट का रखा हुआ है, ये अपने PSUs के एग्जाम्स आ रखे हुए हैं, रिक्रूटमेंट्स आ रखे हुए हैं। इसमें देख रहे हैं आप 226 वैकेंसीज इंटेलिजेंस ब्यूरो में, टीएचडीसी यानी कि Tehri hydro power development corporation, HSCL यानी कि Hindustan steel works construction limited, NTRO, ये अभी का है, रीसेंट अभी का। सेल देखिए, एनटीआरओ में 74, एचएससीएल में 23, टीएचडीसी में 5, सेल में 24, BARC, PGCIL, NMDC, NHPC, so many of them. तो ये सब अभी आ रखा हुआ है। तो we have to be just aware. अगर हम अवेयर रहेंगे कि हमारे लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज खुलने वाली हैं, तो ऐसे में आपको एक पर्पस मिलेगा, और पर्पस मिलेगा तो हम चाहते हैं कि आप अच्छे से अपनी पढ़ाई करिए, अच्छे से आगे बढ़िए। यही नहीं, अभी इसके बाद ये देखिए दूसरा स्टेट्स का, कितने स्टेट के डिपार्टमेंट्स, 40 प्लस ऑर्गेनाइजेशंस, 32,215 प्लस वैकेंसीज, जिसमें कि स्टेट ने ही 563 दो GATE 2023, GATE 2023 का जो आपका स्कोर कार्ड होगा ना, उस स्कोर कार्ड से स्टेट्स ने भी रिक्रूटमेंट किया हुआ है। स्टेट्स ने भी रिक्रूटमेंट किया है, किस किस स्टेट ने किस किस में रिक्रूटमेंट कहाँ कहाँ पे किया है, सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए कितने सारे पोस्ट आ रखे हुए असिस्टेंट engineers के, सब डिविजनल इंजीनियर, कहीं पे असिस्टेंट एनवायरमेंटल इंजीनियर, कहीं पे ट्रेनी ऑफिसर, कहीं पे मैनेजमेंट ट्रेनी, कहीं पे असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव ट्रेनी। देखिए आप, कहीं पे सुपरवाइजर, कहीं पे ग्रेजुएट इंजीनियरिंग ट्रेनी, नाम अलग अलग है, कहीं पे लेक्चरर भी है, माइनिंग ऑफिसर है, सिविल इंजीनियरिंग, देखिए 23 post, 174, 391, 20, these many number of posts are there. So you see post हैं और लोग सेटिस्फाइड भी हैं। ऐसा नहीं है कि जहाँ पे जॉब कर रहे हैं वहाँ पे ऐसा कुछ आ, नहीं सेटिस्फाइड है। देखिए सबका क्या है ना, सबकी रिक्वायरमेंट अलग अलग होती है। कई लोग होते हैं जो लोग एक जॉब करते हैं, फिर रियलाइज होता है कि ये जॉब हमारे लिए नहीं थी, फिर स्विच करते हैं। फिर कई लोग अपने स्टेट में प्रेफर करते हैं because of various constraints. कुछ लोगों को सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब जम जाती है तो वो लोग उसी को कंटिन्यू करते हैं। तो इसीलिए हमारा काम है बिल्कुल तैयार रहना, और अगर हमारी तैयारी एकदम बढ़िया तरीके से होगी तो जितने भी एग्जाम्स आ रहे होंगे, हर दूसरे दिन एक एग्जाम आ रहा है यहाँ पे, तो हर दूसरे तीसरे दिन एक एक एग्जाम आ रहा है, तो हम उसके लिए रेडी रहेंगे। एक मैं एवरेज बता रहा हूँ, कभी कभी एक दिन में दो चार नोटिफिकेशन आते हैं, कभी कोई पंद्रह दिन भी कोई नोटिफिकेशन नहीं आता, समझे? एक एवरेज बता रहे हैं जो हमने पिछले साल का ट्रेंड देखा है उसके हिसाब से। तो फ्यूचर इज, फ्यूचर को प्रेडिक्ट करने के लिए past is the best way, और यही चीज आपको समझाने के लिए आज की ये वीडियो हमने बनाई है। अब ये PDF भी आपको ये बता रहा है कि कौन-कौन से एग्जाम्स हैं, उसके लिए क्या क्राइटेरिया है, क्या-क्या पोस्ट का नाम है, उसके अलावा उसमें कैसे प्रोसीजर होता है, इसमें मिनिमम एज मैक्सिमम एज क्या है, तो आप हर चीज़ यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसके अलावा इनकी वेबसाइट में जाकर के आप डिटेल नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं, क्योंकि पास्ट को देखोगे तभी आप फ्यूचर को समझ पाओगे। और इसके अलावा ये वो सारी वैकेंसीज नहीं, हो सकता है कि हमसे भी कुछ मिस हो गई हो वैकेंसीज, इतनी तो वो हैं जो हमने कंफर्म बताई हैं। अब इनमें से भी कुछ वैकेंसीज हो सकती हैं जो हमसे मिस हो गई हो, ये भी पॉसिबल है। तो इसीलिए ये तो है ही, बट और भी हो सकती है, इसलिए हमने एक प्लस लगा दिया साइन उसमें, ये बताने के लिए कि कुछ और भी वैकेंसीज इसमें हो सकती हैं। तो ये बहुत मेहनत से आपके लिए कंपाइल किया गया engineers के लिए। स्पेशल एम यही था कि आप लोग को एक पर्पस मिल पाए, आप लोग को एक ऑब्जेक्टिव मिल पाए 2024 में तैयारी करने के लिए। तो अपनी तैयारी बहुत बढ़िया रखिए, कोई भी एग्जाम आए बिल्कुल उसको फोड़ने के लिए बिल्कुल रेडी रहिए, क्योंकि जितना अच्छा आप, जितना make 2024 as the best year of your life, जहां पे आपको अपनी मनपसंद जॉब लग गई है, जहाँ पे आप अपनी मनपसंद जॉब में जाने के बाद फिर और आप चाहें तो आप फिर करियर को और आगे प्रोग्रेस कर सकते हैं, उसके बाद फिर कुछ और, कुछ और, कुछ और भी सोच सकते हैं। Life goes on, right? So this is this was our little effort to make you realize that opportunities are definitely there. You just have to believe in yourself, you just have to stay positive, you just have to prepare well, and you just to, you just have to have the right mindset. एक सही माइंडसेट को लेकर के आदमी आगे बढ़ता है तो वो आदमी जीवन में जरूर जीतता है। इसी आशा के साथ कि आप अपनी लाइफ में बहुत अच्छा करें, 2024 आपका बेस्ट ईयर हो। Signing off, and I am Sagar Dodeja, senior faculty in Made Easy. Thank you so much. Good day, जय हिंद। और ये जो PDFs हैं ये आपको मिलेंगे MADE EASY के Telegram ग्रुप्स में, MADE EASY की Website में, और ये सब अपलोड हो जाएंगे। ये सब आपको अलग-अलग जगहों पे जो भी MADE EASY के अवेलेबल सोर्सेज हैं उन सभी जगहों पे आपको ये मिल जाएगा, और उसकी लिंक्स जितनी भी हैं सभी डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में आपको मिल जाएंगी। Okay, all right, thank you so much, जय हिंद।